हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे। गाइस, जैसा कि आपको पता है कि मैंने अपने कम्युनिटी टैब पर एक पोस्ट क्रिएट करके आप लोगों को बता दिया था कि आज की इस वीडियो में मैं आपको थर्मल फिजिक्स से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स शेयर करूंगा। आप उन सभी ट्रिक्स को नोट डाउन करते रहिएगा हर पॉइंट पर, क्योंकि आप उन ट्रिक्स की मदद से IIT JAM और JEST लेवल के प्रॉब्लम्स को विद इन मिनट्स या विद इन सेकेंड्स भी सॉल्व कर सकते हैं। सो, सबसे पहला जो ट्रिक मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो ध्यान से आप सुनिए। जैसे मान लीजिए कि आपके पास कोई इंजन या टरबाइन दिया हुआ है और वो दो टेम्परेचर्स के बीच में ऑपरेट कर रहा है। तो जैसे इनटेक टेम्परेचर अगर उसका T1 है और जो एग्जॉस्ट टेम्परेचर है, जैसे आप कहते हैं सोर्स टेम्परेचर और सिंक टेम्परेचर, अगर T1 और T2 दिया हुआ है, इसे आप सिंक टेम्परेचर कहेंगे जो कि कम होगा, और ये आपके पास सोर्स टेम्परेचर है। इंजन भी हो सकता है, ये टरबाइन भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर दो टेम्परेचर के बीच में ये वर्क कर रहा है, ऑपरेट कर रहा है, और जो इसका जो गिवन हीट इनपुट है, अगर आपके पास हीट इनपुट दिया हुआ है, हीट इनपुट आपके पास Q amount of heat input दिया हुआ है और आपसे पूछ लेता है, क्योंकि मैंने देखे हैं ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, what is the maximum amount of work that turbine और इंजन कैन डू। तो just use this formula one minus T one by T two multiply में Q, जो आपको Q अमाउंट ऑफ हीट दिया होगा। आप इस फॉर्मूले की मदद से डायरेक्ट मैक्सिमम हीट कैलकुलेट कर सकते, मैक्सिमम वर्क कैलकुलेट कर सकते हैं जो ये इंजन करेगा। काफ़ी आसान है। मैंने इस फॉर्मूले को काफ़ी मतलब देखा है कि डेरिवेशन दी हुई है बुक में, बट आपको इस फॉर्मूले को बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखना, ये एक ट्रिक के फॉर्म में यूज़ हो सकता है अगर कोई प्रॉब्लम इस टाइप का आता है तो, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि एक छोटा सा मैं आपको एग्जाम्पल बता ही देता हूँ कि एक टर्बाइन है जिसका जो इनटेक टेम्परेचर है, इनटेक टेम्परेचर है आपके पास T one is equal to four hundred degree Celsius और जो एग्जॉस्ट टेम्परेचर है वो दिया हुआ है 150 डिग्री सेल्सियस। तो देन आपसे पूछता है कि इसमें अगर मैं इनपुट अमाउंट ऑफ हीट अगर 100 जूल दे दूं तो कितना वर्क ये मैक्सिमम कर सकता है। तो जस्ट यूज दी फॉर्मूला, ये आपके पास 673 केल्विन है, ये आपके पास 423 केल्विन है एंड क्यू दिया हुआ है, पुट दी वैल्यू। इस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं और मैंने देखे हैं और आ सकते हैं। ये मत सोचिए कि प्रीवियस ईयर में नहीं आया तो इस साल नहीं आएगा, तो इसलिए मैं जो बता रहा हूँ उसे नोट डाउन करते रहिए। तो गाइज जो मैं आपको नेक्स्ट फॉर्मूला या ट्रिक बताने जा रहा हूँ उसको भी आप ध्यान से सुनेंगे। मान लीजिए कि आपके पास दो आइडेंटिकल बॉडीज़ हैं, एक ये बॉडी वन है और इसका टेम्परेचर T1 है और एक बॉडी टू है जिसका टेम्परेचर T2 है। इन दोनों को मैं एक सोर्स की तरह यूज़ करता हूँ एक कार्नोट इंजन को चलाने के लिए, ठीक है। ये आपके पास कार्नोट इंजन है। तो आपसे पूछा जा सकता है, इसी टाइप का कोई क्वेश्चन आ जाएगा, सेम इंटरनल एनर्जी, कुछ कंडीशंस दी होगी, ध्यान से देखिए। सबसे पहला कंडीशन, सबसे पहला कंडीशन सेम Internal energy, same internal energy, ठीक है। और बहुत मतलब ये सेम आइडेंटिकल है, शेप एंड साइज सेम होंगी, लेकिन इंपॉर्टेंट कंडीशन ये ध्यान रखिएगा सेम इंटरनल एनर्जी होनी चाहिए। तो अगर दो बॉडीज हैं T1 और T2 temperature है, उनको मैंने एक सोर्स के फॉर्म में यूज़ किया है कार्नोट इंजन के लिए, तो आपसे दो चीज़ें पूछ सकता है, दोनों में से कोई एक पूछेगा, ध्यान रखिएगा क्योंकि दोनों चीज़ें नहीं पूछेगा, क्योंकि जनरली दो या एक मार्क्स का ही क्वेश्चन आता है एमसीक्यू टाइप में, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा आपसे पूछेगा कॉमन टेम्परेचर, मतलब इक्विलिब्रियम टेम्परेचर, कॉमन टेम्परेचर उनको कनेक्ट करने के बाद कितना आएगा। तो ध्यान रखिएगा जो कॉमन टेम्परेचर आएगा वो under root of T one T two होगा, ठीक है। और दूसरा पूछ सकता है work done delivered, work done delivered, ठीक है। मेरे प्रॉब्लम के स्टेटमेंट को आप दोबारा 25 बार जरूर सुन लीजिएगा, बार बार रिपीट करके देख सकते हैं आप वीडियो को। जो जो work done deliver होगा ध्यान रखिएगा वो आपके पास बराबर होगा T one plus T two minus two times of T F. देखिए सेम इंटरनल एनर्जी कहने का मतलब क्या है कि सम कांस्टेंट टाइम टेम्परेचर, ठीक है। जनरली सेम जो इंटरनल एनर्जी होती है वो के टी के बराबर ही होता है according to law of equipartition of energy. तो U is equal to K T दिया हुआ है, तो आपके पास यहाँ work done जो डिलीवर हो जाएगा वो इसके बराबर हो जाएगा W is equal to K T one plus T two minus two times of T F. तो ध्यान रखिएगा अगर इंटरनल एनर्जी इस फॉर्म में दी हुई है, जनरली दी ही होती है, तो आपका जो कॉमन टेम्परेचर निकलेगा, इक्विलिब्रियम टेम्परेचर दोनों को कनेक्ट करने के बाद वो under root of T one T two निकलेगा। और जो work done जो डिलीवर कर रहा है ये सिस्टम, जो ये दोनों बॉडी मिलके कार्नोट इंजन को, वो इतना आ जाएगा आपके पास, ठीक है। I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। सो गाइस जो नेक्स्ट ट्रिक या आप फॉर्मूला भी कह सकते हैं वो है हमारे पास, जैसे मान लीजिए कि एक बॉडी है और इस बॉडी का आपने क्या किया, टेम्परेचर इंक्रीज करा दिया। क्या कर दिया, जैसे initial temperature T two T one था, आपने इसका टेम्परेचर इंक्रीज करा दिया और ये बॉडी का कुछ जो है Entropy जो होगा इसका बढ़ जाएगा, तो इसका आप जो टेम्परेचर हो गया इसका आपने टी वन से टी टू कर दिया है। और इस बॉडी का जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी था, स्पेसिफिक हीट वो आपके पास सी दिया हुआ था, ठीक है। तो अगर आपसे पूछता है Entropy कितना चेंज हुआ इस बॉडी का, तो ध्यान रखिएगा delta S can be calculated by N C L N T two by T one. तो ध्यान रखिएगा कि जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है, N is equal to nothing but the amount of substance, तो ये आपके पास, या आप सिंपली अगर एन वन है तो C L N T two by T one भी कर सकते हैं, C is the specific heat. और अगर नंबर ऑफ मोल्स यानी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस दिया हुआ है तो जस्ट मल्टीप्लाई हेयर, यहाँ पर आपको एन के साथ मल्टीप्लाई कर देना है और इस फॉर्मूले से आप निकाल सकते हो। तो ये आपका पास ये भी एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। क्वेश्चन इसके ऊपर आया भी हुआ है JAM में प्रीवियस ईयर्स में। अगर आप चाहते हैं कि मैं इन इन ट्रिक्स के ऊपर प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करके बताऊं कि किस तरीके से आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स में से जो क्वेश्चंस हैं उनको इन ट्रिक्स की मदद से बहुत जल्दी सॉल्व कर सकते हैं, सो प्लीज़ कमेंट करिए, मैं नेक्स्ट वीडियो उसी के ऊपर डाल दूंगा। और टेस्ट के बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे एंड ऑफ द वीडियो में। तो देखिए नेक्स्ट, सो गाइस, जो नेक्स्ट जो मैं आपको फॉर्मूला या ट्रिक बताने जा रहा हूँ उसको भी आप ध्यान से सुनिए, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है और मुझे लगता है कि ये क्वेश्चंस, ये क्वेश्चन जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये जो ट्रिक मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसके ऊपर क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो देखिए क्या कह रहा है, एक बॉडी है, एक बॉडी है जिसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जो है वो सी पी दी हुई है, ठीक है, और इसका जो टेम्परेचर है वो टी वन है। इसको मैं एक रिजर्वायर के कंटेक्ट में, एक रिजर्वायर है ये, ये रिजर्वायर के कॉन्टैक्ट में मैंने रख दिया रिजर्वायर जिसका टेम्परेचर क्या है टी टू है, ठीक है। क्या कर दिया मैंने, एक बॉडी है जिसका specific heat at a constant pressure C P दिया हुआ है, इसको मैंने एक रिजर्वायर के कनेक्शन में ला दिया, यानी इसको कनेक्ट कर दिया मैंने, कॉन्टैक्ट कर दिया इन दोनों को, जिसका टेम्परेचर टी टू है। तो यहाँ पर क्या होगा, थोड़ी देर बाद इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश हो जाएगा। इस तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो आपसे पूछेगा कि सबसे पहले ये बताइए कि इनका जो टोटल Entropy चेंज है वो कितना होगा। तो ध्यान रखिएगा टोटल Entropy चेंज आपको डायरेक्टली आप कैलकुलेट करना है इस फॉर्मूले से, जो कि हो जाएगा आपके पास C P T one over T two minus one plus L N T two by T one. Just use this formula और आपको आंसर मिल जाएगा। क्या बोला मैंने, आप दोबारा सुन लीजिए कि अगर कोई आपके पास बॉडी है जिसका स्पेसिफिक हीट सी पी या सी वी दिया हुआ है, उसको आपने एक रिजर्वायर के कांटेक्ट में रख दिया है जिसका टेम्परेचर टी टू था और बॉडी का टेम्परेचर टी वन था, तो जो टोटल Entropy चेंज आएगा वो इस फॉर्मूले से निकलेगा। ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके के प्रॉब्लम के स्टेटमेंट आते ही आते हैं और आप फंस जाओगे इसको पूरा डिटेल में करने के लिए। तो direct just use this kinds of formula और आपको आंसर मिल जाएगा। तो गाइस जो मैं आपको नेक्स्ट पॉइंट बताने जा रहा हूँ, वो नेक्स्ट ट्रिक जो आपको बताने जा रहा हूँ वो है कोएफिशिएंट्स के ऊपर। जनरली मैंने देखा है स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा आइसोबारिक एक्सपेंशन कोएफिशिएंट है, कौन सा आइसोथर्मल कॉम्प्रेसिबिलिटी कोएफिशिएंट है, कौन सा आइसोकोरिक थर्मल प्रेशर कोएफिशिएंट है। तो तीन चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आइसोबारिक एक्सपेंशन कोएफिशिएंट जो होता है वो इसके बराबर होता है। ध्यान रखिएगा कांस्टेंट प्रेशर, ये क्या है, ये है आइसोबारिक एक्सपेंशन कोएफिशिएंट, ठीक है। और एक होता है आपके पास बीटा जो कि होता है आइसोथर्मल, आइसोथर्मल, यह है आपके पास आइसोथर्मल कॉम्प्रेसिबिलिटी, कॉम्प्रेसिबिलिटी, ठीक है, ये है आपके पास। और एक और गामा भी होता है जो कि मे बी एग्जाम में आपसे पूछा जा सके, dp by D T और ये वॉल्यूम कोएफिशिएंट, तो इसे बोलते हैं हम आइसोकोरिक थर्मल प्रेशर Thermal pressure coefficient. तो ये तीन कोएफिशिएंट्स आपको ध्यान रखने हैं और इसमें फॉर्मूला आपको देख लेना है, तीनों को आपको नोट कर लेना है, क्योंकि जनरली देखा जाता है कि स्टूडेंट से पूछता है, थोड़ा बहुत चेंजेस होता है और स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार तीनों में से कौन सा किस में क्या था। तो यहाँ D V by D T constant pressure, isobaric expansion coefficient, यहाँ पर thermal isothermal temperature constant D V by D P, और यहाँ पर D P by D T volume constant, तो ये आइसोकोरिक थर्मल प्रेशर कोएफिशिएंट। तो इस छोटे छोटे चीज़ों पर भी क्वेश्चंस आ जाते हैं और स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए मैंने आपको बता दिया यहाँ पर इजी तरीके से। तो गाइस जो मैं आपको नेक्स्ट ट्रिक बताने जा रहा हूँ वो है एफिशिएंसी कैलकुलेशन के ऊपर, यानी how to calculate, how to calculate efficiency from T S diagram, T S diagram. तो ध्यान रखिएगा टी एस डायग्राम में आपको कैसे इफिशियंसी कैलकुलेट करनी है, क्योंकि एफिशिएंसी का जो फॉर्मूला होता है वो बेसिकली work done over में heat absorb by the engine और दी साइकिल। तो अगर आपके पास टी एस डायग्राम दिया हुआ है, जैसे कि मान लीजिए कि अभी सबसे सिंपलेस्ट वाला मैं ले लेता हूँ कि ये ट्राइंगल दिया हुआ है और ये आपके पास टी वन है और ये आपके पास टी टू है, तो और इसे मान लेते हैं एस वन है और ये एस टू है, ये एस और टी। तो जो आपके पास जो क्यू निकलता है हमेशा वो ध्यान रखिएगा S two minus S one और ये T one plus T two, यानी टी का average basically Q is equal to T D S होता है ना, तो हमें ये टी वन और टी टू का एवरेज निकाल के और डेल्टा एस से मल्टीप्लाई कर देना होता है, तो वो क्यू निकल जाएगा हमारे पास। और जो work done निकलता है वो work done होगा area under the T S diagram, T S diagram, ठीक है। जो टी एस डायग्राम के पास जो भी आपके पास कर्व बनेगा, वेदर वो ट्राइंगल होगा, रेक्टेंगल होगा, स्क्वायर होगा, उसका एरिया निकाल लेना है तो आपके पास work done मिल जाएगा। और efficiency nothing but work done upon में heat absorb by the engine और साइकिल। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उसका ध्यान रखना आप। T S delta, delta S निकालने के लिए S two minus S one कर देना है और टी का एवरेज निकाल लेना है। T average is nothing but T one plus T two by two. तो इस तरीके से आप टी एस डायग्राम का अगर आता है आपके पास क्वेश्चन तो आप उसे सॉल्व कर सकते हैं बहुत ही ईजी तरीके से। क्या आप लोग TIFR 2021 में देने जा रहे हैं और आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जैसे कि प्रीवियस ईयर के सॉल्यूशंस नहीं मिल रहे हैं, या आप रिवीजन करना चाहते हैं अच्छी तरीके से, आपको कुछ ट्रिक्स चाहिए जिससे कि आपके इस एग्ज़ाम में अच्छे स्कोर हो जाएं, तो आज ही ज्वाइन करिए TIFR का जो मैराथन सीरीज़ चल रहा है अनअकैडमी पर। और इसका जो ज्वाइनिंग लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के। ये कम्प्लीटली फ्री सीरीज़ है, आपको इसके लिए एक भी रुपये देने की ज़रूरत नहीं है। प्लीज़ आप जो मेरा कोड है AKJHA100 अप्लाई ज़रूर करें जब आप ज्वाइन करें इसको।
और इसके साथ ही साथ आपको जो JAM के लिए मॉक टेस्ट भी अनअकैडमी स्टार्ट करने जा रहा है वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सो उसके लिए आप अनअकैडमी का जो लर्निंग ऐप है उसे डाउनलोड करना मत भूलिए, जिससे कि आप इन सभी सीरीज़ को, इन सभी कोर्सेज को आसानी से ज्वाइन कर सकें। अदरवाइज़ आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जब आप ज्वाइन करने जाएंगे। So please join this series and start your TIFR as well as JAM preparation with ease, and also don't forget to download the Unacademy learning app. So thank you. जो मैं आपको नेक्स्ट और अभी के लिए लास्ट जो ट्रिक बताने जा रहा हूँ वो है, जैसे मान लीजिए कि आपके पास कोई लिक्विड दिया हुआ है और लिक्विड का जो मास है वो m है, ठीक है। लिक्विड का मास अगर आपके पास m दिया हुआ है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, और इसका इनिशियल जो टेम्परेचर T1 था, ठीक है, लेकिन फिर हमने क्या कर दिया, इसको एक दूसरे लिक्विड के साथ मिक्स कर दिया, दूसरे लिक्विड के साथ मिक्स कर दिया जिसका मास भी m है, लेकिन जो टेम्परेचर है वो T2 है और T2 जो है वो T1 से कम है। समझ में आ रहा है? इस तरीके के प्रॉब्लम्स बनते हैं। एक लिक्विड है जिसका मास m है, उसको मैंने एक दूसरे लिक्विड के साथ मिक्स कर दिया है जिसका अगेन मास सेम है m, लेकिन पहले वाले लिक्विड का जो टेम्परेचर था वो बड़ा था, ज़्यादा था इन कंपैरिजन टू दूसरे वाले लिक्विड। तो हमसे पूछा जा सकता है Entropy चेंज बताइए भाई इस केस में कितना होगा। तो ध्यान रखिएगा डायरेक्टली आप टेम्परेचर और m की जो वैल्यू होगी, और हाँ C की वैल्यू आपको दी होगी, हीट कैपेसिटी की, स्पेसिफिक हीट की वैल्यू आपको दी होगी क्वेश्चन में, तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला यूज़ करना two M C L N T one plus T two by two and then multiply में टी वन टी टू, ठीक है। ये फॉर्मूला आप यूज़ करके डायरेक्टली Entropy चेंज कैलकुलेट कर सकते हैं जब भी अगर आपके पास ऐसा कोई प्रॉब्लम आता है तो। लेकिन आप चेक कर सकते हैं, मेरे ख्याल से JEST में ये एक ऐसा प्रॉब्लम पहले आया हुआ है 2013 या 14 में, तो आप उस प्रॉब्लम को इस फॉर्मूले की मदद से काफ़ी जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे हमेशा। तो ठीक है गाइज, आज के इस वीडियो में मैंने आपको सेवन ऐसे फॉर्मूले या आप ट्रिक कह सकते हैं जिनको मैंने आपको बताया है, जिसकी मदद से आप अगर उस टाइप के प्रॉब्लम्स आते हैं तो उसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको और भी थर्मल फिजिक्स से रिलेटेड जो ट्रिक्स हैं, जो कंसेप्चुअल ट्रिक्स होते हैं वो देखने हैं, तो मैंने एक वीडियो का लिंक दिया हुआ है, जो ऊपर आई बटन होता है वीडियो में, उस पर क्लिक करिए। उस वीडियो में मैंने पूरा काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस का भी और बहुत सारी चीज़ों के बारे में मैंने आपको छोटी छोटी ट्रिक्स बनाई हुई है, वो ज़्यादा बड़ी वीडियो भी है। उसके बाद ये कुछ छोटी एक छोटी सी वीडियो मैंने सोचा आपको बता ही देना चाहिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आप इसे नोट डाउन जरूर कर लें दोबारा से अच्छे तरीके से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए। और हाँ, टेस्ट के बारे में बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर टेस्ट कब होगा, तो गाइज आज नहीं कल तक आपको जो है मैग्नेटोस्टैटिक्स के ऊपर एक टेस्ट मिलेगा। मैग्नेटोस्टैटिक्स के ऊपर जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था, तो मैग्नेटोस्टैटिक्स की आप प्रिपरेशन करते रहिए। कल यानी कि सैटरडे को आपको टेस्ट मिल जाएगा जो दो या तीन बजे तक दोपहर में। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए। Good bye, take care.